तो सबसे पहले बात करें, what is network, network क्या है basically, network हमारे पास कोई भी दू computers को अगर हम connect कर देते हैं, जो आपस किसी भी तरह का data exchange करने में या communicate करने में, तो उसको हम computer network बोलते हैं, यह computer भी हो सकते हैं, computer network device भी हो सकते हैं, और जो हम इन्हें connect कर रहा है, उनका connection का method कुछ भी हो सकता है, but condition क्या है, कि दो या दो से ज्यादा computer हो सकते हैं, उसमें वो आपस में communicate करने चाहिए, data exchange करने चाहिए, तभी वो network कहलाता है, proper definition की बात करें, any collection of independent computer that communicate with one another over a shared medium, any collection of independent computers का होना चाहिए, जो communicate कर सके, एक दूसरे से एक shared medium के ओपर, कुछ basic networking concept के बारे में, आज हम बात करें जैसे हमारे पास need for network क्या है, networking की need क्यूं पढ़ी हमें, क्यूं यूज करते है, requirement क्या है, basic network बनाने के लिए, हमें किन-किन चीजों की जरुत पढ़ेगी, या networking कुछ terminologies है, जो basic terminologies है, उनके बारे में हम discuss करेंगे, इसके लावा switching techniques, data communication terminologies, और network types जो है, वो हम next videos में discuss करेंगे जिनका link में description में आपके साथ share कर दूगा, इसके बाद बात करें, need for networking, networking की जरूँ पढ़ी, networking की जरूँ पढ़ती है, हमें किसी तरह के resource को share करने के लिए, और communicate करने के लिए, या तो हम आपस में बातचीत करना चाहते हैं, इसलिए हम computer network मनाते हैं, किसी तरह के resource को share करना च source हो सकते हैं, examples से एक समझना चाहें, तो हमारे पास computer network है, जिस computer network में कुछ computers connected है, उसके इलावब कुछ printers, scanner या आपका file server है, या और किसी तरह के server connected है, तो हम एक computer से बैटके, एक से ज़्यादा computers जो है, आपस में share कर सकते हैं, printer को या scanner को, या सभी command दे सकते हैं, उसे अलग- तो थोड़ा सा दूर लगावा होता है, जिससे सभी computers उसे आपस में connected है, और कोई भी print की command देगा होँआ पर, तो वो एक ही जगह से print आप निकाल सकते हैं, तो अलग-अलग जगह, सब जगह individual printer connected नहीं की जरूद नहीं है, तो वो hardware जो है printer भी हो सकता है, वो किसी तरह का common storage device भी हो सकता है, वो scanner भी हो सकता है, वो किसी तरह के और दूसरे hardware भी हो सकते हैं, तो इसी तरीके से हम कई बार software को भी access करते हैं, जिसमें क्या होता है, कि server के ऊपर हमारा software install होता है, बाकी हमें अपने clients और machines होती है, उन्हें install करने की जरूद नहीं पड़ती है, उसमें आपक operating system भी होता है, काफी तक ऐसे environment होता है, कि operating system एक जगा install है, server पर और बाकी सब जगा system boot होते हैं, तो वहीं से operating system लोड होता है, यानि हमें अपनी machine पर operating system भी install करने की जरूद नहीं है, इसके लाब काफी सारे online games है, जो server पर install होते हैं, हम browser पर जाते हैं, और उन games को online खेलना श server से connected होता है, उसको हम gateway बना देते हैं, और बाकी सारे जितनी भी, उसमें network में machines होती है, वो automatically internet से connected हो जाती है, तो internet को share करने के लिए भी हम use करते हैं, network का, इसके बाद बात करें, communication के है, तो हम computer को communication करने के लिए भी use करते हैं, जो हम बार-बार कह रहे हैं, आपस में बातच chatting भी आजकल होती है, आपकी live video conferencing के दुरू हम करते हैं, यह हमारा जो telecom या email वगरा, यह सब हमारा communication जो है, यह computer network पर ही based है, computer network नहीं होगा, तो हम शायद यह communication नहीं कर पाएंगे, तो सबसे बड़ जो दूसरा हमारे पास important point है, कि हम network का use क्यों करते है, communication करने के purpose से हम computer network को use करते हैं, इसके लाबा हमारे पास काफी बार हम remote database को access करने के लिए भी use करते हैं, यह हमारे पास यह service है, कि हम अपनी computer network में एक location से बैट कर, कहीं से भी बैट कर, जो है, हम network पर कहीं जहां भी हम accessible है, तो हम distance location पर, remote का मतलब होता है distance, दूर कहीं किसी, दूसरी location पर कुछ data या information present है, उसको access कर सकते हैं, जैसे काफी बार हमने देखा है, कि हम flight की booking, trains की booking, या movie ticket booking, या कोई online shopping कर रहे हैं, या अपने school से related है, university से related कोई form अगरा फिल कर रहे हैं, तो वो actual data जो है, वो कहीं दूर जगा किसी location पर present है, तो हम वहाँ का data access कर सकते हैं, या उसको manipulate कर सकते है तो वो remote location के data को हम यहाँ पर घर बैठके या आपने किसी भी जो office में है, वहाँ से बैठके access कर सकते हैं, तो इसके लिए भी हम काफी बार computer network को use करते हैं, इसके बात-बात करें, अगर हम computer network बनाना चाहते हैं, हम अपना network बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें क्या minimum requirement है, सबसे पहले तो हमें computer-like devices सही है, जिन हम आपस में connect करना चाहते हैं, उसके अलावा हमें कुछ interface port चाहिए होंगे, जैसे LAN port चलते हैं, उससे पहले पराने कुछ और port चला करते थे, आज कल जो commonly used होते हैं, वो LAN port होते हैं, physically LAN connect करने के लिए, एक cable चाहिए जिसे हम आपस में connect क सब्सक्राइब करना चाहते हैं, अगर दो computer के बना रहे तो हम directly LAN cable से connect कर सकते हैं, या हम wirelessly connect करना चाह रहे हैं, तो हमारे पास Wi-Fi होना चाहिए उन दोनों systems में, आज कल तो inbuilt आपके पास आता है, नहीं तो आप Wi-Fi डाउंगल पर्चेस करकी USB में हो लगा सकते हैं, आज कल दो latest motherboards आ रहे हैं, उनमें inbuilt Wi-Fi भी available है, हमारे पास तो हम directly Wi-Fi से connect कर सकते हैं, या फिर इसके अलावा अगर हम complex network बनाना चाहते हैं, थोड़ा बड़ा network बनाना चाहते हैं, ज्यादा computers को connect करना चाहते हैं, तो हम जरूत के हिसाब से उसमें कुछ networking devices को connect कर सकते हैं, जैसे router, switches या modems, इनके हो भी जरूत पढ़ने पर हम यूज करके बड़ा network बना सकते हैं, इसके लवाज इन चीजों की हमें जरूत पढ़ती है as per the need, वो हमारे पास server based operating system होता है, अगर हम बड़ा network बना रहे हैं, तो उसमें एक server होता है, वाकी client होते हैं, तो वो server as a server काम करें, उसक हम टाला जाता है, तो Windows जब हम Windows 10, Windows 7 यह सब यूज करते हैं, यह client based होता है, ऐसी Windows 2003, 2008, 2012, 2016, 2019, इस तरीके से अलग version की नीम से आते हैं, नॉर्मली हम इन से ज्यादा knowledge में नहीं है हमारी, क्योंकि हम इन यूज नहीं करते हैं, तो server यूज बनाते हैं, जो configure करते हैं, वो पहल इसकी तरह का server बनाना होता है, तो उसकी settings उसमें change किया जाता है, इसके लावा आपके पास Windows नहीं यूज करना चाहते हैं, वो Unix, Linux based operating system भी यूज करते हैं, server बनाने के लिए, तो यह सब आपकी basic requirement है, आपके एक computer network को design करने के लिए, इसके बात करें, network की कुछ terminologies की, जो basic terminologies हैं, इसमें हमारे पास सबसे पहले बात करें, तो हम एक term use करते हैं, node या workstation, जिस computer से बैठके हम काम कर रहे हैं, जो हमारी client machine है, उसको हम node या workstation बोलते हैं, जहांसे हम किसी data versus कर रहे हैं, हम कोई अपना काम कर रहे हैं, इसके रावा एक term use होती है, server, server का मतलब है, ऐसी service serve हो रही है, वो service आपके मैंने कहा, website की service हो सकती है, या अगर कहीं पर हमने website upload कर दिये, और वहां से बैठके दूसरे लोग उसे use कर रहे हैं, तो वो web server कहलाएगा, अगर कोई file हमने कहीं, बहुत सारी store कर दी है, और वो file subject को accessible है, तो वो file server हो गया, ऐसे database एक जगा store किया है और वो आपका subject accessible है, तो वो आपका database server बन जाएगा, ऐसे printer connect connect है, तो वो print server बन जाएगा, तो इस तरीके से हम किसी भी service को network की अगर available करवा देते हैं, बाकी सब के लिए तो वो आपका server machine कहलाती है, इसी तरीके से एक network interface card या NIC बोलते हैं, ये आपका जो है, पहले अलग से ह अब इसको हमें attach करने जरूत नहीं पड़ती है, usually ये हमारे motherboard में inbuilt आता है, आपने देखा होगा, आपके जितने भी computers हैं, उनमें CPU के back panel में आपने देखा होगा, LAN port पहले से available होता है, तो ये motherboard पर ही attach होकर आने लगा, पहले ये अलग से लगाना पड़ता था, अभी में खर इंटरफेस काड होगे है, जहां से हम अपने computer को network से connect कर रही है, तो ऐसी और बहुत-बहुत सारी हमारे पास network की कुछ terminologies हैं, जैसे हमारे पास FTP, आपका NAT, host, www, broadcast, firewall, web, broadband, downtime, ऐसी बहुत सारी terms हैं, जो हम आगे आने वाले sessions में सीखेंगे, तो आप बने रहिए, कोई doubt है आ इसको like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए, thank you very much